varanasi live, सच के साथ।
नमस्कार, sitivaranasilive में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं ममता चौरसिया। आइए नजर डालते हैं आज के हेडलाइंस पर। भारतीय सेना की 137 CETF battalion TA 39 Gorkha rifle द्वारा अस्सी घाट पर स्वच्छता के प्रति चलाया गया जागरूकता अभियान। 23 को है सेंट्रल बार एसोसिएशन का वार्षिक चुनाव, तैयारियां कर ली गई हैं पूरी। 93 प्रत्याशी हैं चुनाव मैदान में। विद्यापीठ में छात्र संघ चुनाव स्थगन मामले में तीसरे दिन भी छात्रों का विरोध रहा जारी। और बड़ा लालपुर स्थित जीवनदीप शिक्षण संस्थान में करियर विकास के लिए कौशल एवं जनसंपर्क विषयक कार्यशाला। और अब खबरें विस्तार से। 23 दिसंबर को पीएम के varanasi आगमन को लेकर करखियांव स्थित सभा स्थल पर आम लोगों की आवाजाही पर एसपीजी अधिकारियों द्वारा रोक लगा दी गई। एसपीजी के अधिकारियों ने प्रधानमंत्री के करखियांव स्थित सभा स्थल पर आम लोगों की आवाजाही पर रोक लगा दी। अब लोगों को 23 दिसंबर को ही वहां जाने की अनुमति मिलेगी। वहीं बाबतपुर एयरपोर्ट से सभा स्थल के बीच के रूट के जोन व सेक्टर में बांटा गया है। इन जोन व सेक्टर के साथ सभा स्थल के एक एक पॉइंट पर अधिकारियों की अगुवाई में सुरक्षा कर्मियों की तैनाती कर दी गई है। सभा स्थल की सुरक्षा की जिम्मेदारी डीआईजी रैंक के अधिकारी संभालेंगे। एसपीजी के आईजी के नेतृत्व में टीम ने मंगलवार को भी सभा स्थल पर सुरक्षा व अन्य व्यवस्थाओं का जायजा लिया। आईजी ने एक बिंदु पर चर्चा के साथ कुछ सुधार के निर्देश दिए। उन्होंने अब तक मंच तक खड़ंजा न बिछने पर ठेकेदार को फटकार लगाई। अमूल डेयरी के चेयरमैन शंकर भाई चौधरी से मंत्रणा की। एसपीजी के अधिकारियों ने अपने सामने मेटल डिटेक्टर से पूरे मैदान की चेकिंग कराते हुए आम लोगों की एंट्री रुकवा दी। अब आम लोग 23 दिसंबर को ही मैदान में प्रवेश करेंगे। एसपी ट्रैफिक के साथ पार्किंग व रूट को देखा। उनका भीड़ प्रबंधन पर विशेष जोर रहा। वहीं प्रधानमंत्री के सुरक्षा प्रोटोकॉल के मुताबिक जोन, सेक्टर और पॉइंट बनाकर पुलिस अधिकारियों जवानों की ड्यूटी लगा दी गई। इनर और आउटर कार्डन में एक एक आईपीएस अधिकारी लगाए गए हैं। पीएम बाबतपुर एयरपोर्ट से सड़क मार्ग से ही करखियांव जाएंगे। उनके आवागमन के दौरान मार्गों पर आम ट्रैफिक पर पूरी तरह रोक रहेगी। पीएम मोदी के जनसभा के संदर्भ में भाजपा काशी क्षेत्र के अध्यक्ष महेश चंद्र श्रीवास्तव ने जानकारी दी।
प्रधानमंत्री जी कल पिंडरा विधानसभा के करखियांव गांव में एक बड़ी भूमि पूजन करेंगे। अमूल डेयरी वाले यहाँ पर एक बड़ा प्लांट अपना लगा रहे हैं। पूर्वांचल दूध क्रांति की ओर पूर्वांचल के गोपालक और गौ सेवा करने वाले पूरे समाज के लिए एक बड़ी सौगात देश के प्रधानमंत्री जी अपने संसदीय क्षेत्र varanasi के लोगों को दे रहे हैं, इसलिए एक बड़ी जनसभा का भी आयोजन हो रहा है।
varanasi बड़ा लालपुर स्थित जीवनदीप शिक्षण संस्थान में करियर विकास के लिए कौशल एवं जनसंपर्क विषयक एक दिवसीय कार्यशाला का आयोजन किया गया। varanasi के बड़ा लालपुर स्थित जीवनदीप शिक्षण संस्थान में Public Relation Society of India Varanasi chapter और Jeevandeep Institute of Management and Technology के संयुक्त तत्वाधान में करियर विकास के लिए कौशल एवं जनसंपर्क विषयक एक दिवसीय कार्यशाला का आयोजन बुधवार को किया गया। कार्यशाला का आरंभ दीप प्रज्वलन से हुआ। इस अवसर पर मुख्य अतिथि डॉक्टर अशोक कुमार सिंह, पूर्व multiple counselling chairman Lions Club International ने अपने संबोधन में कहा कि आज के इस डिजिटल और चुनौतीपूर्ण दौर में जनसंपर्क एक ऐसे समाधान के रूप में है जिसकी राह सामाजिक सरोकार है। आज सिर्फ व्यापार ही नहीं बल्कि व्यक्ति की बुलंदी तक पहुंचने का भी यह मूल मंत्र है।
संगोष्ठी का आयोजन है, जिसमें RSMT के RS Singh ji और अजय जी DW के जो PRO वो आए हुए हैं बाहर से वक्ता के रूप में, और वो बताना चाहते हैं कि पब्लिक रिलेशन आजकल कितना इम्पॉर्टेंट है। SMS school of management sciences के वो प्रोफेसर हैं RS Singh ji, और वो जानते हैं कि मैनेजमेंट में आजकल PROC का इम्पोर्टेंस क्या हो गया है। और आज PROC बहुत ही इम्पोर्टेंट इसलिए हो गया है, आप देखिए उठा के आज हिंदुस्तान का यदि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर यदि संबंध अच्छा हुआ है तो ये PROC है। और किसकी PROC? अपने प्रधानमंत्री मोदी जी की। उनके एक अच्छे PROC उन्हीं से सीखा जा सकता है कि एक अच्छा PRO कैसे।
कार्यक्रम में बतौर मुख्य वक्ता जुड़े Dr R K Singh, chairman Public Relation Society of India Varanasi chapter ने कहा कि जनसंपर्क के कार्य के लिए जनसंपर्क अधिकारी होना जरूरी नहीं है। जनसंपर्क एक रणनीति संचार है जो किसी संस्था और जनता के मध्य संबंध स्थापित करता है। कार्यशाला में उपस्थित सभी विद्यार्थियों को संस्था की तरफ से प्रमाण पत्र प्रदान किया गया। कार्यक्रम की अध्यक्षता डॉक्टर अंशु सिंह व संचालन प्रदीप उपाध्याय और धन्यवाद ज्ञापन डॉक्टर शिरीष श्रीवास्तव ने किया। इस अवसर पर प्राचार्य इंद्रेश चंद्र सिंह, डॉक्टर अमित सिंह, नंदलाल यादव, रविकांत जायसवाल, विक्रम प्रताप सिंह, अखिलेश वर्मा, आयुषी यादव, मनीष चौधरी, रागिनी तिवारी के साथ सभी विद्यार्थी उपस्थित रहे। महात्मा गांधी काशी विद्यापीठ में छात्र संघ चुनाव स्थगन मामले में बुधवार को तीसरे दिन भी छात्रों का विरोध जारी रहा। महात्मा गांधी काशी विद्यापीठ में छात्र संघ चुनाव स्थगन मामले में बुधवार को तीसरे दिन भी छात्रों का विरोध जारी रहा। समाजवादी छात्र सभा के कार्यकर्ताओं ने प्रशासनिक भवन के सामने धरना शुरू किया और प्रशासन विरोधी नारेबाजी की। मंगलवार की शाम चुनाव कराने के मुद्दे पर चुनाव अधिकारी और चीफ प्रॉक्टर के साथ हुई छात्रों की बैठक का कोई निष्कर्ष नहीं निकला। बुधवार को 3 बजे इस संबंध में फिर बैठक बुलाई गई। हालांकि छात्रों के घर संपर्क करने की पुलिस की रणनीति का असर भी बुधवार को दिखा और परिसर में छात्र नेताओं का जमावड़ा कम रहा। परिसर के सभी गेट पर भारी पुलिस बल के साथ दमकल और वज्र वाहन भी मौजूद थे।
चुनाव के 3 दिन पहले, ठीक 3 दिन पहले ऑर्डर दिया गया कि चुनाव नहीं होगा।
चुनाव हो, प्रधानमंत्री जी से निवेदन है कि चुनाव करा दें वो, और हमें पता है वो कराएंगे भी क्योंकि वो छात्रों का सुनते हैं। कारण ये है कि कल शायद उनका कोई प्रोग्राम है, तो इसको देखते हुए चुनाव परसों नहीं हो सकता, क्योंकि शायद परसों भी उनको रहना है यहाँ पे। सुनने में तो यही आ रहा है। और कुछ लोगों का कहना है कि कुलपति नहीं चाह रहे, कुलपति बोले प्रशासन नहीं चाह रही है, प्रशासन बोली प्रधानमंत्री नहीं चाह रहे हैं। अभी तो यही नहीं पता चाह कौन नहीं रहा है चुनाव कराना।
हो गया। पहले तो आप कह रहे थे चुनाव नहीं होगा, चुनाव नहीं होगा, आप नामांकन करवा दिए। नामांकन करवाने के बाद 2-3 दिन चला, उसके ठीक चुनाव होना था, उसे 3 दिन पहले आप चुनाव बंद कर देते हैं। अगर चुनाव बंद ही करना था तो नामांकन क्यों करवाए? नामांकन होने के बाद तमाम प्रत्याशी अपना जो है प्रचार प्रसार किए। ठीक वक्त आप कहते हैं कि चुनाव नहीं हो सकता, तो हम लोग यही चाहते हैं कि छात्र संघ का चुनाव हो। अगर चुनाव नहीं होगा तो अभी सभी छात्र नेता शांतिपूर्वक आंदोलन कर रहे हैं।
को कि विश्वविद्यालय प्रशासन ने हम लोगों को छात्र संघ चुनाव कराने की तिथि घोषित की थी। 17 तारीख को ऑनलाइन नामांकन और 24 दिसंबर को छात्र संघ चुनाव। चुनाव का डेट से आने से पहले बताइए, 3 दिन से हम लोग यहाँ पे विश्वविद्यालय के जितने छात्र हैं और छात्र संघ से जितने प्रत्याशी हैं सभी लोग यहाँ पे धरने में उपस्थित हैं। इस विश्वविद्यालय के और जिला प्रशासन और प्रशासन के खिलाफ रवैये से, क्योंकि वो 3 दिन पहले ही तुगलकी फरमान जारी कर दिए हैं कि छात्र संघ चुनाव जो है स्थगित कर दिया गया है। दिसंबर में चुनाव कहीं भी संभव नहीं दिख रहा है। इसलिए हम लोग विश्वविद्यालय प्रशासन और जिला प्रशासन के विरोध में हम लोग यहाँ पे धरने पे बैठे हैं। और प्रधानमंत्री जो कल आ रहे हैं उनको मैं आपके माध्यम से वहाँ तक पहुँचाना चाह रहा हूँ आवाज़ कि हम लोग छात्र छात्राओं के प्रति जो है ये द्वेषपूर्ण जो रवैया हो रहा है ये हम लोगों के साथ अन्याय न हो।
किरैया रोड खोजवा स्थित एक मकान में आग लग गई। मकान में साइकिल रिपेयरिंग की दुकान भी थी। आग की चपेट में मकान व दुकान दोनों आए, जिसको लेकर मकान मालिक को बड़ी परेशानी का सामना करना पड़ा। किरैया रोड खोजवा स्थित प्रकाश चंद विश्वकर्मा के साइकिल रिपेयरिंग की दुकान में आग लग गई। आग इतनी भीषण थी कि कुछ ही समय में यह दुकान के ऊपरी तल पर भी पहुंच गई और वहां गृहस्थी के सारे सामान जलकर नष्ट हो गए। इस आग को काबू पाने के लिए फायर ब्रिगेड की टीम को बुलाया गया। बड़ी मशक्कत करने पर आग को बुझाया गया। इस संदर्भ में दुकान के अधिष्ठाता ने बताया कि मेरे घर में ही मेरी दुकान थी, जो कि इस समय जलकर पूरी तरह से खाक हो चुकी है। प्रकाश जी कहते हैं कि हम लोग सोए थे, रात में अचानक धुआं धुआं होने लगा, घुटन सी महसूस होने लगी। घर से बाहर निकले तो देखा कि हमारे घर में आग लगी है, तो सबसे पहले हम अपने परिवार को बाहर निकाले। इसके बाद आग लगने की सूचना तुरंत फायर ब्रिगेड को फ़ोन करके दिए। फ़ोन करने के 45 मिनट बाद फायर ब्रिगेड आई, तब तक सारा सामान जलकर राख हो चुका था। श्री विश्वकर्मा का कहना था कि मेरा सारा सामान जलकर नष्ट हो गया है, मेरे पास खाने के लिए, रहने के लिए, पहनने के लिए मेरे पास कुछ भी नहीं बचा है। मैं अपने परिवार का पालन पोषण कैसे करूं, मुझको कुछ भी नहीं समझ में आ रहा है।
शरीर बचा है, इसके अलावा तन ढकने के लिए कपड़ा तक नहीं बचा है।
हाँ।
पूरा मकान घर द्वार सब समाप्त हो चुका है।
हम
ये आग कब लगा था?
1 या 3 बजे के बाद का लगा है।
रात्रि में 3 बजे।
रात्रि में 3 3:30 बजे के लगा।
आपको पता कैसे चला है?
हमारा पता चला है जब वो बच्चा, छोटा बच्चा है, वो रोने लगा तो उसी को लेके आए तो दिखाई नहीं दे रहा, धुआं धुआं पूरा कमरा घर है।
हाँ। हाँ।
किसी तरह से बगल वाले कमरे से घर में से घुस करके तो हम लोग बाहर निकले।
विश्व दिव्यांग दिवस के महाव्यापी कार्यक्रम के अंतर्गत मानसिक दिव्यांग व सामान्य बच्चों की चित्रकला कार्यशाला का आयोजन किया गया। विश्व दिव्यांग दिवस के महाव्यापी कार्यक्रमों के अंतर्गत आज दिनांक 22 दिसंबर 2021 को कामाख्या स्थित Deva international society for child care के प्रांगण में नेशनल ट्रस्ट भारत सरकार द्वारा संचालित दिशा एवं विकास परियोजना के अंतर्गत दिव्यांगजनों, मानसिक दिव्यांग बच्चों तथा सामान्य बच्चों की मिलीजुली एक चित्रकला कार्यशाला का आयोजन किया गया। इस कार्यशाला का मुख्य उद्देश्य मानसिक दिव्यांगजनों में आर्ट थेरेपी द्वारा उनके बुद्धि को और बढ़ावा देना तथा समावेशी भारत की परिकल्पना को और साकार रूप देना था। varanasi के शारीरिक रूप से दिव्यांग परंतु कला के क्षेत्र में उत्कृष्ट स्थान रखने वाले कलाकार सुबोध राय ने अपने सहयोगियों के साथ इस एक दिवसीय कार्यशाला का संचालन किया। इस अवसर पर उन्होंने अपने उद्बोधन में कहा कि मानसिक रूप से दिव्यांग बच्चों के लिए समर्पित और इस वर्ष को स्टेट अवार्ड से सम्मानित डॉक्टर सी तुलसीदास का योगदान अविश्वसनीय है एवं देवा केंद्र के बच्चे यहाँ के स्पेशल टीचर्स के सहयोग से अद्वितीय कार्यक्रम करते आ रहे हैं। उन्होंने यह भी कहा कि बच्चों में चित्रकला उनकी बुद्धि की क्षमता को संचालित करने का एक बहुत सशक्त माध्यम है। डॉक्टर तुलसी ने सुबोध जी जैसे सम्मानित दिव्यांगजन कलाकार को सम्मानित करते हुए कहा कि वास्तव में चित्रकला और रंगों के साथ ऐसे मानसिक दिव्यांगजनों के साथ माता पिता, अभिभावक एवं विशेष अध्यापक परस्पर प्रयास करते रहे तो वह दिन दूर नहीं है कि जब यह बच्चे भी अन्य बच्चों की तरह अपनी कला का प्रदर्शन कर अपने माँ बाप का नाम रोशन करेंगे। कार्यक्रम में 60 मानसिक दिव्यांग बच्चों ने तथा 10 सामान्य बच्चों ने भाग लिया। कार्यक्रम के समापन में देवा सेंटर के सचिव श्यामलाल पटेल ने धन्यवाद दिया। वह कार्यक्रम के सफल आयोजन में दिव्यांग बच्चों के माता पिता के साथ साथ सुबोध जी के साथ आए फाइन आर्ट्स के बच्चों में प्रीति जायसवाल, खुशी जायसवाल, प्रीति पांडे, काजल पटेल, अनुराग यादव, पूनम पटेल, आकांक्षा सिंह तथा देवा केंद्र के प्रधानाचार्य रामनारायण सहित डॉक्टर TS Sharma, Vijay, Akhilesh, Pradeep, Poonam, Manjesh, Anupama, Pramod, Naresh, Virendra आदि की उपस्थिति रही।
देवा केंद्र के प्रांगण में मिस्टर सुबोध जी हैं, सुबोध राय जी, जो एक दिव्यांग व्यक्तित्व होने के संग एक बहुत ही अच्छे मूर्धन्य कलाकार हैं। आप आर्टिस्ट हैं और आपने एमफिल किया है फाइन आर्ट्स में। और सबसे बड़ी बात यह है कि आज जिन्होंने ये बीड़ा उठाया कि समावेशी भारत में दिव्यांगों को लेकर के हमें चलना होगा और इसी संदर्भ में आप अपनी पूरी टीम के संग यहाँ आए सेवा केंद्र के प्रांगण में और आकर के उन्होंने बहुत ही सुंदर इन दिव्यांग बच्चों से, जो मानसिक दिव्यांग बच्चे हैं, उन लोगों से इन्होंने ग्रीटिंग कार्ड्स कंपोज करवाया और ग्रीटिंग कार्ड्स को बनवाया, जो नए साल पर ये बिक्री हेतु रहेंगे। और हम varanasi के सभी प्रबुद्ध नागरिकों से कहेंगे कि नए साल पर अगर आपको ग्रीटिंग कार्ड्स कहीं पर किसी को भेजना है तो ज़रूर इन दिव्यांग बच्चों के ग्रीटिंग कार्ड्स को भेजिए, इन दिव्यांगजनों के। और हमारे जो प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने भी कहा है कि इन दिव्यांगजनों को जोड़ना बहुत ज़रूरी है दोस्तों। समावेशी भारत मतलब हम सब मिलकर एक जगह पर सामान्य और दिव्यांग सभी मिलकर इस चीज़ को करें। इसलिए आज ये चित्रकला कार्यशाला रखी गई थी, इसका उद्देश्य यही था और ये बड़े सक्सेसफुल कार्यशाला रही। इसके लिए मैं सुबोध जी को बहुत बहुत धन्यवाद।
और यहाँ वक्त चला है एक छोटे से ब्रेक का, मिलते हैं ब्रेक के बाद।
varanasi लाइव, सच के साथ।
Best fundamental lab, best faculty, best placement cell. We are proud to be a student of JDSL.
I am a student of Jeevandeep Mahavidyalaya. I am proud of Mahavidyalaya for excellent faculty, best support and best infrastructure and best placement.
Best fundamental lab, best faculty, best placement cell. We are proud to be a student of JDSL.
I am a student of Jeevandeep Mahavidyalaya. I am proud of Mahavidyalaya for excellent faculty, best support and best infrastructure and best placement.
हम तोड़ेंगे ये सन्नाटा, करेंगे बात आपकी, बात बनारस।
पूछेंगे सवाल, उठाएंगे मुद्दे, करेंगे बहस, होगा मुकाबला आमने सामने, ताकि सच जिंदा रहे। बेबाक बहस।
कोरोना वायरस ने देश में एक बार फिर से रफ्तार पकड़ ली है। ऐसे में जरूरी है कि सभी लोग पूरी एहतियात बरतें। घर से बाहर निकलते समय मास्क का सदैव प्रयोग करें। समय समय पर हाथों को सैनिटाइजर से सैनिटाइज करें। ज्यादा भीड़ भाड़ वाली जगहों में जाने से बचें। 2 गज की दूरी का पालन करें। स्वस्थ रहें, सुरक्षित रहें। जनहित में जारी varanasi live.
Varanasi live, सच के साथ।
और ब्रेक के बाद पुनः आपका स्वागत है। भारतीय सेना की 137 CETF battalion TA 39 Gorkha rifle ने बुधवार को 80 घाट पर जन जागरूकता अभियान चलाया। भारतीय सेना की 137 CETF battalion TN 39 Gorkha rifle ने आज बुधवार को 80 घाट varanasi में जन जागरूकता अभियान चलाया।
यह अभियान गंगा नदी और उसकी सहायक नदियों को साफ सुथरा रखने के लिए नदी महोत्सव के अंतर्गत चलाया गया। इस अभियान में varanasi के DFO Mahavir, Ganga task force के सूबेदार महेंद्र यादव और उनकी टीम, 95 सीआरपीएफ बटालियन के DIG Chaudhary commandant, deputy commandant और उनके जवान मौजूद थे। उत्सव में पार्टिसिपेट करने वाले गंगा प्रहरी, गंगा मित्र, नेहरू युवा केंद्र और सामाजिक सर्जन अनिल कुमार मौजूद थे। नदी महोत्सव जन जागरूकता अभियान में मां गंगा को साफ रखने के टिप्स और उनकी सहायक नदियों को साफ रखने के बारे में बताया गया। varanasi के डीएफओ ने इसी दौरान गंगा मां के बारे में बहुत अच्छे से समझाया कि हमारी मां गंगा जो सभ्यता और संस्कृति की जननी है, इनको साफ रखना हमारा परम कर्तव्य और धर्म है। गंगा टास्क फोर्स के सूबेदार महेंद्र यादव ने बताया कि मां गंगा को हमने किसी न किसी तरीके से गंगा का महत्व समझना है। हम चाहे आर्थिक रूप से मान लें, हम चाहे सामाजिक रूप से मान लें, हम चाहे धार्मिक रूप से मान लें, माँ गंगा का महत्व हमने किसी ने किसी रूप में जानना है और हमें माँ गंगा का औचित्य बनाए रखने के लिए माँ गंगा को हमेशा साफ सुथरा रखना है।
आज़ादी का अमृत महोत्सव पूरे देश भर में सेलिब्रेट किया जा रहा है। उसी के तहत रिवर फेस्टिवल का आयोजन पूरा देश में हो रहा है। उसी कार्यक्रम के अंतर्गत 16 तारीख से 23 तक नमामि गंगे भारत सरकार के निर्देशन में कार्यक्रम हम लोग आयोजित कर रहे हैं प्रतिदिन के बेसिस पे। इस कार्यक्रम में विभिन्न थीम के आधार पर प्रत्येक दिन कार्यक्रम आयोजित कर रहे हैं। जैसे कि देशभक्ति वाला थीम है, जहाँ पर स्वतंत्र सेनानी जहाँ जहाँ जिस क्षेत्र के बिलोंग करते हैं उनके संबंध में कहानियाँ, स्वच्छता संदेश देना है, बायोडाइवर्सिटी का कंजर्वेशन और नदियों का स्वच्छता और संरक्षण के संबंध में योगदान भी करना है। उसके साथ साथ जनमानस में जागरूकता पैदा करने के लिए हम लोग प्रतिदिन कार्यक्रम कर रहे हैं।
सेंट्रल बार एसोसिएशन का वार्षिक चुनाव गुरुवार को है। बार के सभागार में मतदान होगा। तैयारी जोरों पर है। अध्यक्ष, महामंत्री समेत 24 पदों पर 93 प्रत्याशी मैदान में हैं। सेंट्रल बार एसोसिएशन का वार्षिक चुनाव गुरुवार को है। बार के सभागार में मतदान होगा, इसकी तैयारी चल रही है। अध्यक्ष, महामंत्री समेत 24 पदों पर 93 प्रत्याशी मैदान में हैं। कुल 6151 मतदाता अपने मताधिकार का प्रयोग करेंगे। करीब 100 से अधिक बूथ बनाए जा रहे हैं। भूतल पर आजीवन सदस्य मतदान करेंगे और प्रथम तल पर साधारण सदस्य मताधिकार का प्रयोग करेंगे। 23 दिसंबर को सुबह 10 बजे से मतदान शुरू होगा। 24 दिसंबर को मतगणना होगी। एल्डर्स कमेटी के चेयरमैन शिवानंद पांडे ने बताया कि अध्यक्ष पद पर प्रभात सिंह, प्रभाशंकर मिश्र, प्रभु नारायण पांडे, मुरलीधर सिंह, मोहन यादव व रामाश्रय पटेल प्रत्याशी हैं।
वरिष्ठ उपाध्यक्ष पर उदयनाथ शर्मा, गिरजेश सिंह, राजेंद्र प्रसाद पाठक, शहनवाज खान, सेनापति ओझा, संजय श्रीवास्तव, संजय भट्टाचार्य। उपाध्यक्ष पद के 10 वर्ष से अधिक वकालत अनुभव पद के 2 पदों पर अमित सिंह, अवधेश सिंह, अंजनी श्रीवास्तव, जितेंद्र यादव गुड्डू, देवेंद्र सिंह देव, सीता देवी, विकास पांडे, विधु प्रकाश पांडे, विमला यादव, वीरेंद्रनाथ तिवारी, विवेक शुक्ला, सुनील चौहान, सूर्यभान तिवारी उम्मीदवार हैं। उपाध्यक्ष के 10 वर्ष से कम और 5 वर्ष से अधिक वकालत के अनुभव वाले पद पर अभिषेक राय, डॉक्टर अविनाश यादव, दीपक राय कान्हा, देवेंद्र परमार, धीरेन्द्र प्रताप सिंह, मिथिलेश श्रीवास्तव, विकास नारायण दुबे टीका, विजय शंकर यादव, विंध्याचल सिंह, विवेक यादव व संतोष चौबे प्रत्याशी हैं। महामंत्री पद पर अनूप सिंह, अश्वनी राय, कृपाशंकर श्रीवास्तव, चंद्रभान गिरी, जवाहरलाल गुप्त, नृपेंद्र प्रताप सिंह, माधव प्रसाद पांडे, राजेश गुप्ता, शशिकांत दुबे, सुभाष नंदन चतुर्वेदी, संजय शुक्ला प्रत्याशी हैं।
सेंट्रल बार एसोसिएशन 2021 वार्षिक चुनाव में काफ़ी उम्मीदवारों ने अपना दमखम लगाया है। अध्यक्ष पद के प्रत्याशियों में इस समय मोहन सिंह यादव, प्रभु नारायण पांडे और मुरलीधर सिंह में कांटे की टक्कर चल रही है इस वक्त।
जी।
और महामंत्री पद में अश्वनी राय और शशिकांत दुबे में इस समय कांटे की टक्कर है।
जी। अन्य अन्य कौन कौन से पद हैं?
बाकी और अन्य के पदों में है एक कोषाध्यक्ष पद है जिसमें 4 से 5 प्रत्याशी हैं, उसमें वो भी कांटे की टक्कर लड़ रही है। उसमें
एक साल में ये चुनाव होता है, क्या प्रमुख मुद्दे होते हैं अधिवक्ताओं के बीच?
ज़्यादातर अधिवक्ताओं के हित में ही कार्य होती है। अगर सुयोग्य अगर कोई पदाधिकारी अगर कुर्सी पर बैठा है तो अधिवक्ताओं के हित के लिए ही कार्य किया जाता है।
भारत सेवाश्रम संघ में हर वर्ष की भांति इस वर्ष भी मुक्तानंद महाराज की पुण्यतिथि पर कंबल वितरण का कार्यक्रम किया गया। भारत सेवाश्रम संघ में हर वर्ष की भांति इस वर्ष भी मुक्तानंद महाराज की पुण्यतिथि पर कंबल वितरण कार्यक्रम किया गया। स्वामी मुक्तानंद महाराज की पुण्यतिथि पर गरीबों एवं असहाय के बीच 400 कंबल का वितरण किया गया। इस कार्यक्रम में varanasi की महापौर मृदुला जायसवाल के कर कमलों द्वारा कंबल वितरण किया गया। इस अवसर पर कार्यक्रम की अध्यक्षता संघ के सचिव स्वामी पूर्णानंद द्वारा किया गया एवं संचालन देवाशीष दास ने किया। इस अवसर पर स्वामी विष्णुदेव आनंद स्वामी, ब्रह्मनाथ स्वामी, महाव्रत आनंद एवं आदि लोग उपस्थित रहे।
सिर्फ मुझे बुला करके ये सम्मान देने का काम आप हमेशा करते हैं। मैं आपका बहुत बहुत धन्यवाद देती हूँ। इस पुण्य काम में, चाहे वो कोरोना की महामारी के समय अन्न वितरण का हो, चाहे कंबल वितरण का हो, चाहे फल वितरण का हो, आप हमेशा मुझे बुलाते हैं और मैं हमेशा आती हूँ। एक लगाव सा हो गया।
हर वर्ष की भांति 22 दिसंबर का दिन स्वामी मुक्तानंद जी महाराज के पुण्यतिथि है। इसी उपलक्ष्य में हम लोग आज गरीब एवं असहाय के बीच 400 कंबल वितरण किया गया। तो शहर के जो महापौर हैं मृदुला जायसवाल जी के हाथ से हम लोग के बांटे हैं। तो भारत सेवाश्रम संघ का मूल उद्देश्य है परोपकार करना, पर की सेवा करना। कोई भी प्राकृतिक आपदा में भारत सेवाश्रम संघ ये सेवा काम करते हैं। आप लोग जानते हैं कोरोना महाकाल में भारत सेवा संघ varanasi शाखा कितना सेवा काम किए हैं, तो आज हम लोग गरीबों के बीच में कंबल बांट रहा हूँ।
श्री साधु बेला के अष्टम पीठाधीश्वर आचार्य श्री स्वामी हरिनाम दास महाराज की 141वीं जयंती महोत्सव के उपलक्ष्य में बुधवार को भदैनी स्थित साधु बेला आश्रम वनखंडी महादेव परिषद में भव्य 7 दिवसीय श्रीमद् भागवत कथा का शुभारंभ हुआ। श्री साधु बेला के अष्टम पीठाधीश्वर आचार्य श्री स्वामी हरिनाम दास महाराज की 141वीं जयंती महोत्सव के उपलक्ष्य में बुधवार को भदैनी स्थित साधु बेला आश्रम बनखंडी महादेव परिषद भव्य 7 दिवसीय श्रीमद् भागवत कथा का शुभारंभ हुआ। भागवत कथा शुभारंभ से पूर्व प्रातःकाल भव्य शोभा यात्रा निकली। शोभा यात्रा में सबसे आगे बड़े बैंड बाजे वाले रामधुन बजाते हुए चल रहे थे। उनके पीछे श्रद्धालु महिलाएं सिर पर कलश लिए हुए चल रही थी। उनके पीछे बड़ी संख्या में शामिल श्रद्धालु रामधुन पर नाचते गाते चल रहे थे। उनके पीछे रथ पर भगवत पोथी संग साधु बेला आश्रम के कोठारी महंत आचार्य स्वामी गौरी शंकर दास महाराज व हरिद्वार से पधारे भगवताचार्य प्रकाश कृष्ण शास्त्री महाराज चल रहे थे। शोभा यात्रा बनखंडी महादेव मंदिर से निकलकर रविंद्रपुरी कॉलोनी, पद्मश्री चौराहा, 80 चौराहा होते हुए 80 घाट गया। वहां से महिलाएं कलश में गंगा जल लेकर 80 चौराहा, पद्मश्री चौराहा, रविंद्रपुरी होते हुए वापस साधु बेला आश्रम परिसर में आकर शोभा यात्रा का समापन हुआ। शोभा यात्रा में नगर के विभिन्न मठ मंदिरों के महंत, साधु संत एवं काफी संख्या में श्रद्धालु शामिल थे।
श्रीमद् भागवत सप्ताह ज्ञान यज्ञ का आयोजन इसलिए होता है, श्रीमद् भागवत हमको जीवन जीने की शैली सिखाती है और भागवत पारायण करना चाहिए, सुनना चाहिए। इसे सुनने मात्र से ही हमारे और हमारे परिवार का कल्याण होता है। और आज साधु बेला बदैनी से 80 घाट गंगा जी के पूजन के बाद कलश यात्रा का प्रारंभ होगा।
एक कथा कब से कब तक चलेगी?
ये कथा आज 22 तारीख से लेकर के 28 तारीख तक।
काशी की रहने वाली मंजूषा पांडे ने जयपुर के 5 सितारा होटल मेलकिन में आयोजित ब्यूटी कॉन्टेस्ट में मिस varanasi यूपी का ताज अपने नाम किया। काशी की रहने वाली मंजूषा पांडे ने जयपुर के 5 सितारा होटल मैरियट में आयोजित ब्यूटी कॉन्टेस्ट में मिस varanasi यूपी का ताज अपने नाम किया। प्रतियोगिता के दौरान चुने हुए 500 प्रतिभागियों में से चुनाव कर मंजूषा को ताज से नवाजा गया। मंजूषा अपनी जीत से बेहद खुश हैं और इस क्षेत्र में और भी आगे बढ़ना चाहती हैं। मंजूषा अभिनय के क्षेत्र में भी जुड़ी हुई हैं। वह साथ ही कई नाटकों में मुख्य भूमिका भी निभा चुकी हैं। पढ़ाई के दौरान एमए में 2 गोल्ड मेडल प्राप्त कर चुकी मंजूषा अच्छी नृत्यांगना है, जो काशी की संस्कृति और धरोहर को साथ लेकर आगे बढ़ने की इच्छा रखती हैं।
पेजेंट में जैसा कि होता है, देश भर से बहुत सारी लड़कियों ने भाग लिया था। इन लास्टली 500 में से सेलेक्ट होके और मुझे ये अवार्ड मिला, जिसमें मिस varanasi उत्तर प्रदेश है इस अवार्ड का नाम, और मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ इसके लिए।
आगे किस तरह से काशी का नाम रोशन करेंगी?
जैसा कि पता ही है कि काशी की अपनी संस्कृति है, धरोहर है, उसकी अलग ही पहचान है। तो मैं यही चाहूँगी कि इसकी संस्कृति, इसकी जड़ों को लेके आगे बढ़ूँ और अपने नाम के साथ काशी को जोड़ूँ, ताकि मेरे नाम के साथ भी काशी को जाना जाए।
और इसी के साथ सिटी varanasi लाइव का यह प्रसारण यहीं समाप्त होता है। ममता चौरसिया को दे इजाजत। नमस्कार।
Varanasi लाइव, सच के साथ।